Welcome back to Tech Therapy मैं हूं Shahzeb Ashraf. I hope you all are doing well. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं best wifi routers to buy in every budget की। जब भी आप इंटरनेट कनेक्शन इंस्टॉल कराते हैं तो सबसे पहला काम जो आपको करना होता है वो होता है कि आप एक वायरलेस router परचेज करने के लिए जाते हैं। एंड वायरलेस राउटर्स अलग अलग रेंज में आपको अलग अलग स्पेसिफिकेशंस के साथ देखने को मिल जाते हैं। तो आपको अपने ब्रॉडबैंड कनेक्शन के लिए कौन सा वायरलेस router परचेज करना चाहिए आज की वीडियो में क्लियर हो जाएगा। वीडियो का एंड तक जरूर से देखिएगा। आइए शुरू करते हैं। बेसिकली वायरलेस router हमारे दो कैटेगरी में हमें देखने को मिलते हैं। एक होते हैं सिंगल बैंड राउटर्स और दूसरी कैटेगरी होती है dual band routers की। Single Band Routers उन लोगों को परचेज करना चाहिए जिनके इंटरनेट कनेक्शन की स्पीड 40 टू 50 एमबीपीएस तक की है, क्योंकि हमें सिंगल बैंड में 2.4 गीगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी देखने को मिलती है और ये फ्रीक्वेंसी अपनी रेंज के लिए जानी जाती है। यहाँ पे ज्यादा स्पीड आपको देखने को नहीं मिलती है इन Single Band Routers में। तो अगर आप एकदम बेसिक इंटरनेट कनेक्शन का प्लान यूज कर रहे हैं, 40 टू 50 एमबीपीएस तक की स्पीड है, तो आपके लिए single band routers best choice रहने वाले हैं। सबसे पहला router दोस्तों हमारी लिस्ट में आता है Single Band Router की कैटेगरी में D-Link का N300। Pricing की बात करें तो सिर्फ एट हंड्रेड डबल नाइन रुपीज के प्राइस पॉइंट पे ये अमेजॉन पे अवेलेबल है एंड काफी बेसिक स्पेसिफिकेशंस के साथ ये आपको देखने के लिए मिल जाता है, क्योंकि अंडर 1000 के प्राइस पॉइंट पे ये आता है। इस router के अंदर आपको एपी मोड देखने के मिल जाएगा, बेसिकली एक्सेस पॉइंट मोड है और ये एक रिपीटर का भी काम करने वाला है। तो अगर आप अपनी रेंज को बढ़ाने के लिए भी इसे यूज करना चाहें तो इस D-Link के router को आप यूज भी कर सकते हैं। 300 एमबीपीएस तक की स्पीड का सपोर्ट इसके ऊपर आपको देखने के लिए मिल जाता है। 5 टू 10 डिवाइसेज आप इसमें कनेक्ट कर सकते हैं। 4 लैन के पोर्ट देखने को मिल जाते हैं और एक वैन का पोर्ट आता है जो कि 100 एमबीपीएस तक की स्पीड ही सपोर्ट कर सकता है। 2 एंटीनाज का सपोर्ट है तो wifi की जो कवरेज रहने वाली है वो 1 टू 2 रूम्स में आराम से काम कर जाएगी। एक आपको डब्ल्यूपीएस का बटन भी देखने के लिए मिल जाएगा। तो ये काफी बेसिक router है और काफी अच्छे प्राइस पॉइंट पे अवेलेबल है। जिन लोगों के पास 40 टू 50 एमबीपीएस तक का इंटरनेट कनेक्शन है वो इस router के साथ डेफिनेटली जा सकते हैं। नेक्स्ट router की तरफ चलते हैं तो ये आता है TP-Link की तरफ से उनका N300। ये भी Single Band Router है, दो एंटीनाज का सपोर्ट देखने के लिए मिल जाता है। इस router को भी आप एक्सेस पॉइंट मोड में और रेंज एक्सटेंडर के तौर पे भी यूज कर सकते हैं। 4 लैन के पोर्ट्स मिल जाते हैं, एक वैन का पोर्ट मिल जाता है, 300 एमबीपीएस तक की स्पीड देखने को मिल जाती है। ये TP-Link brand की तरफ से आता है जिसकी वजह से इसकी प्राइसिंग थोड़ी सी ज्यादा है। 1150 रुपीज के प्राइस पॉइंट पे ये अमेजॉन पे अवेलेबल है। रेंज के मामले में भी ये router आपको एक से दो रूम्स में आराम से कवरेज दे देगा। 2.4 गीगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी देखने को मिल जाती है जो रेंज में काफी अच्छे से काम करती है। जो लोग TP-Link के router के साथ जाना चाहते हैं वो इस router के साथ जा सकते हैं। उसके बाद तीसरा router आता है Tenda की तरफ से उनका N300। Basically जितने भी N300 के राउटर्स हैं ये आपको 300 एमबीपीएस तक की स्पीड ही प्रोवाइड करते हैं। काफी कॉम्पैक्ट इन साइज ये router रहने वाला है। 3 लैन के पोर्ट और एक वैन का पोर्ट देखने के लिए मिल जाता है। 300 एमबीपीएस तक की स्पीड का सपोर्ट है। ये भी काफी ज्यादा बजट फ्रेंडली router है। प्राइस पॉइंट की बात करते हैं तो सिर्फ 950 रुपीज के प्राइस में आपको देखने के लिए मिल जाता है। अंडर 1000 की कैटेगरी में ये दो राउटर्स मैंने आपको बताए हैं और जो लोग TP-Link router ढूंढ रहे हैं सिंगल बैंड की कैटेगरी में वो 1150 रुपीज के प्राइस पॉइंट पे जो अवेलेबल है TP-Link का N300 वो उसके साथ जा सकते हैं। एंड इन सभी राउटर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप जाकर के चेकआउट भी कर सकते हैं। एक चीज आपको माइंड में रख के चलनी है, अगर आपका प्लान 40 टू 50 एमबीपीएस तक का ही है तभी आप Single Band Router के साथ जाएं, अगर आपकी स्पीड ज़्यादा है, हंड्रेड एमबीपीएस तक का प्लान है, तो आप इन राउटर्स को ज़रूर अवॉइड करें, क्योंकि यहाँ पे आपको फाइव गीगाहर्ट्ज़ का बैंड देखने को नहीं मिलता है जो आपको wifi के ऊपर काफ़ी ज़्यादा स्पीड प्रोवाइड कर सके। अब चलते हैं दोस्तों अपनी dual band wifi routers की कैटेगरी के अंदर। यहाँ पे आपको दो बैंड देखने को मिल जाते हैं, एक होता है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का बैंड और दूसरा होता है 5 गीगाहर्ट्ज़ का बैंड। बेसिकली इसे 5G band भी कहते हैं। एंड इनकी प्राइसिंग भी ज़्यादा देखने को मिलती है as compare to single band routers. बहुत सारे राउटर्स अवेलेबल थे, उनमें से हमने यहाँ पे जो पिक करे हैं आपके लिए वो one of the best routers हैं जिनको आप चेकआउट कर सकते हैं। पहला router आता है Xiaomi की तरफ से, उनका Xiaomi Mi 4A। ये एक dual band wireless router है जो आपको प्रोवाइड करता है अप टू 1200 Mbps तक की स्पीड दोनों बैंड्स को कंबाइन करके। 128 MB की रैम देखने को मिल जाती है, डुअल कोर CPU है, फोर ओमनी डायरेक्शनल एंटीनाज भी देखने को मिल जाते हैं। तो एंटीनाज ज़्यादा हैं तो काफ़ी अच्छी रेंज आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाली है। मी ऐप का सपोर्ट भी है तो आप अपने स्मार्टफोन से इसका सेटअप आसानी से कर सकते हैं, देख सकते हैं कौन कौन से डिवाइसेस कनेक्टेड हैं और बाकी सारे सिक्योरिटी रिलेटेड फीचर्स भी आपको ऐप प्रोवाइड करती है। एंड अगेन यहाँ पे भी आपको रिपीटर मोड देखने को मिल जाता है, तो अगर आप एक वायरलेस एक्सटेंडर के तौर पे इसे यूज करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। वन वैन का पोर्ट मिल जाएगा, दो लैन के पोर्ट्स देखने को मिल जाएंगे और सबसे बढ़िया चीज क्या है कि सभी पोर्ट्स गीगाबिट पोर्ट्स हैं। गीगाबिट पोर्ट्स होने का फायदा यह है कि अगर आपके इंटरनेट प्लान की स्पीड 200 Mbps, 300 Mbps है या फिर 800 900 Mbps तक की है, अप टू 1 Gbps तक की है बेसिकली, तो आप इस router को आसानी से यूज कर सकते हैं। बेसिकली जो और नॉर्मल राउटर्स रहते हैं जहाँ पे गीगाबिट पोर्ट नहीं होता है, वहाँ पे लिमिट होती है 100 Mbps तक की स्पीड की। लास्ट में प्राइसिंग की बात करें तो काफी अच्छे प्राइस पॉइंट पे ये गीगाबिट router अवेलेबल है। सिर्फ फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज के प्राइस पॉइंट पे अमेजॉन पे अवेलेबल है, आप जाकर के चेकआउट कर सकते हैं। एंड ये मेरे according one of the best router है जो काफी ज्यादा अच्छे प्राइस पॉइंट पे अवेलेबल हो जाता है। नेक्स्ट router की बात करते हैं तो ये आता है TP-Link की तरफ से उनका AC750। ये भी एक dual band wireless router है जो आपको प्रोवाइड करता है अप टू 750 Mbps तक की स्पीड। फोर लैन के पोर्ट देखने को मिल जाते हैं, एक वैन का पोर्ट भी आता है, तीन एंटीनाज का सपोर्ट है, तो काफी अच्छी रेंज ये आपको आसानी से प्रोवाइड डेफिनेटली करेगा। एंड इस router के ऊपर आप अप टू फाइव डिवाइसेस को कनेक्ट कर सकते हैं एक टाइम पे। यहाँ पे आपको वैन के पोर्ट्स के ऊपर 100 Mbps तक की स्पीड देखने को मिलती है, तो जिनके पास 100 Mbps तक का ही प्लान है और वो 5 गीगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी को यूज करना चाहते हैं तो वो इस router के साथ जा सकते हैं। प्राइसिंग की बात करते हैं तो फिफ्टीन हंड्रेड डबल नाइन के प्राइस पॉइंट पे अवेलेबल है अभी अमेजॉन के ऊपर और काफी ज्यादा फ्लक्चुएशंस आती रहती हैं, तो हो सकता है कि जब आप चेकआउट करें तो प्राइस थोड़ा सा फ्लक्चुएट कर जाए। एंड माइंड में रखिएगा, जिन लोगों का प्लान 100 Mbps तक का है और वो 5 गीगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी वाला router ढूंढ रहे हैं, वो ही इस router के साथ जाएं। नेक्स्ट router काफी जबरदस्त router दोबारा से आ रहा है D-Link की तरफ से dual band wireless router की कैटेगरी के अंदर D-Link का AC1200। ये भी एक गीगाबिट router है, तो आपको यहाँ पे 1200 Mbps तक की स्पीड देखने को मिल जाएगी कंबाइंड फ्रीक्वेंसीज पे, यानी कि 2.4G एंड 5G पे। 2.4 गीगाहर्ट्ज़ के बैंड पे अप टू 300 Mbps और 5 गीगाहर्ट्ज़ के बैंड पे आपको 867 Mbps तक की स्पीड देखने को मिलती है। फोर लैन के पोर्ट्स देखने को मिल जाएंगे, एक वैन का पोर्ट है और ये सभी पोर्ट्स गीगाबिट पोर्ट्स हैं, यानी कि 500 Mbps, 800 Mbps तक का प्लान है, तो आराम से आप इस router को यूज कर सकते हैं। फोर एंटीनाज भी देखने को मिल जाते हैं, काफी अच्छी ये आपको रेंज प्रोवाइड कर देगा। एक फ्लोर के ऊपर अगर आपका थ्री टू फोर रूम्स का फ्लैट है तो वहाँ पे काफ़ी अच्छी रेंज आपको देखने को मिल जाएगी। ये आपको थ्री इयर्स की वारंटी भी प्रोवाइड कर रहे हैं तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है। प्राइसिंग की बात करते हैं तो बेस्ट ऑफर है दोस्तों इसका टू थाउजेंड रुपीज़ के प्राइस पॉइंट पे अवेलेबल है अमेजॉन के ऊपर। एंड ये काफ़ी तगड़ा router है दोस्तों D-Link की तरफ से काफ़ी अच्छे प्राइस पॉइंट पे अवेलेबल है। फोर लैन के पोर्ट्स मिल रहे हैं, एक वैन का पोर्ट मिल रहा है, गीगाबिट कनेक्टिविटी है। तो 2000 के प्राइस पॉइंट के अराउंड जो लोग router ढूंढ रहे हैं गीगाबिट router, उनके लिए काफी अच्छा ये router रहने वाला है। नेक्स्ट router की तरफ चलते हैं दोस्तों, ये आता है TP-Link की तरफ से उनका आर्चर सी सिक्स। एंड इस router को मैं पिछले दो तीन साल से यूज कर रहा हूं, तो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस भी यहाँ पे ऐड हो जाता है। ट्वेल्व हंड्रेड एमबीपीएस तक की स्पीड ये आपको प्रोवाइड करता है कंबाइंड फ्रीक्वेंसीज के ऊपर, यानी कि फाइव जी एंड टू पॉइंट फोर जी पे। फोर एंटीनाज देखने को मिल जाते हैं, काफी अच्छी कनेक्टिविटी रहती है, मू मीमो की टेक्नोलॉजी के साथ आता है, यानी कि आप एक टाइम पे सभी डिवाइसेस के ऊपर काफी अच्छी स्पीड्स को एक्सपीरियंस कर सकते हैं। फोर लैन के पोर्ट्स मिल जाएंगे, एक वैन का पोर्ट मिल जाएगा और सभी पोर्ट्स गीगाबिट पोर्ट्स हैं, यानी कि अप टू वन जीबीपीएस तक का अगर आपका इंटरनेट कनेक्शन का प्लान रहता है तो काफी आराम से इसमें आप यूज कर सकते हैं। करंटली इस router की प्राइसिंग दोस्तों ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड रुपीज है अमेजॉन के ऊपर और फ्लक्चुएशंस आती रहती हैं, तो हो सकता है कि आपको ये router ट्वेंटी थ्री हंड्रेड के अराउंड भी देखने को मिल जाए। इस router का मैंने रिव्यू भी डाला हुआ है और इसका मैंने कंपैरिजन भी किया हुआ है सी सिक्सटी के साथ, तो आप उन वीडियोस को भी चेकआउट कर सकते हैं। एंड हमेशा एक चीज़ जो आपको दिमाग में रख के चलनी है router को परचेज करते टाइम, कोई भी router आप परचेज कर रहे हैं तो अपने इंटरनेट कनेक्शन की स्पीड को एक बार चेकआउट कर लें और उस router के स्पेक्स में जाकर के उसके पोर्ट्स की स्पीड को चेकआउट जरूर करें। होता क्या है, मोस्ट ऑफ the cases में हम बॉक्स के ऊपर सेवन फिफ्टी एमबीपीएस या ट्वेल्व हंड्रेड एमबीपीएस तक स्पीड देख लेते हैं और डायरेक्टली जाकर के router को परचेज कर लेते हैं। जब घर लाते हैं तो पता चलता है इसका वैन का पोर्ट हंड्रेड एमबीपीएस की स्पीड ही सपोर्ट कर रहा है और वहां पे हमें हंड्रेड एमबीपीएस से ज़्यादा की स्पीड देखने को नहीं मिलती है अपने प्लान के ऊपर। तो हमेशा हंड्रेड एमबीपीएस से ज़्यादा का अगर आपका प्लान है तो गीगाबिट पोर्ट वाला router ही परचेस करें, वरना आपको हंड्रेड एमबीपीएस से ज़्यादा की स्पीड देखने को नहीं मिलने वाली है और फिर आपको एक दूसरा router अगेन परचेस करना पड़ सकता है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं wifi सिक्स की टेक्नोलॉजी पे बेस्ड एक router के बारे में। जिन लोगों के पास वन जीबीपीएस से भी ज़्यादा की स्पीड वाला प्लान है वो कौन सा router परचेज करें। wifi सिक्स की जो टेक्नोलॉजी है नेक्स्ट जनरेशन टेक्नोलॉजी है, इसको काफ़ी टाइम हो चुका है, लेकिन बहुत ज़्यादा लोग अभी इसके बारे में अवेयर नहीं है। लैपटॉप्स में तो हमें wifi सिक्स देखने को मिल जाता है, लेकिन राउटर्स के अंदर जो प्राइसिंग रहती है wifi सिक्स router की थोड़ी सी ज़्यादा रहती है। एंड एक router मैं यहाँ पे आपके लिए लेकर के आया हूँ, ये आता है TP-Link की तरफ से उनका आर्चर ए एक्स टेन। ये wifi सिक्स की टेक्नोलॉजी पे बेस्ड 1.5 Gbps तक की स्पीड प्रोवाइड करता है। dual band router है, फोर एंटीनाज के साथ आपको देखने को मिल जाएगा। wifi सिक्स में जो कवरेज रहती है, जो रेंज की कवरेज रहती है router की, काफी ज्यादा अच्छी रहती है। 1.5 गीगाहर्ट्ज का आपको ट्रिपल कोर सीपीयू भी इस router के ऊपर देखने को मिल जाएगा। एलेक्सा कंपैटिबल ये router है, तो एलेक्सा वाले फीचर्स भी आप यहाँ पे ऐप के ऊपर इस्तेमाल कर सकते हैं। फोर लैन के पोर्ट्स देखने को मिल जाएंगे और वन वैन का पोर्ट देखने को मिल जाएगा और ये सारे पोर्ट्स गीगाबिट पोर्ट हैं, जाहिर सी बात है। जिन लोगों के पास वन जीबीपीएस या फिर उससे ज्यादा की स्पीड वाला प्लान है अप टू 1.5 फाइव Gbps तक का प्लान है वो इस router को चेकआउट कर सकते हैं। अभी इसकी जो प्राइसिंग है दोस्तों वो है 4150 के अराउंड अमेजॉन के ऊपर। एंड जो लोग wifi 6 की टेक्नोलॉजी का मज़ा उठाना चाहते हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छी कवरेज देखना चाहते हैं अपने router के ऊपर और उनका जो प्लान है इंटरनेट का वो काफ़ी ज़्यादा है, तो वो इस router के साथ ज़रूर जाएं। ये स्टार्टिंग रेंज यहाँ से शुरू हो रही है फोर थाउजेंड रुपीज़ से, काफ़ी ज़्यादा इसकी रेंज बढ़ती जाती है जैसे जैसे और सारे एंटीनाज ऐड हो जाते हैं और भी सारे फीचर्स ऐड होते रहते हैं। ये काफ़ी बेसिक router है wifi 6 की टेक्नोलॉजी का, जिसे आप चेकआउट कर सकते हैं। सो I hope दोस्तों जितने राउटर्स मैंने आपको आज की वीडियो में बताए ये आपके बहुत ही काम आएंगे और डेफिनेटली इनमें से कोई ना कोई router रहने वाला है जो आप डेफिनेटली परचेज करेंगे जब भी आप इंटरनेट कनेक्शन इंस्टॉल कराएंगे या फिर अपग्रेड करेंगे अपनी इंटरनेट स्पीड को। इन सभी राउटर्स का लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, जाकर के आप चेकआउट कर सकते हैं। चैनल पे पहली बार आपने वीडियो देखी है दोस्तों तो Tech Therapy को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह की क्वालिटी tech वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए। फिर मिलेंगे आप सभी से एक और नई एक्साइटिंग टेक्नोलॉजी की वीडियो में। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, हमारे साथ बने रहिएगा इसी तरह। Have a nice day.